Hello दोस्तों, स्वागत है आप सबों का Digital Dream FX में एक बार फिर से। और आज हम संडे टूल टिप्स में ले आए हैं Pose Library. ये जो ब्लेंडर 3.1 या 3.0 का एबव वर्जन आप जो भी डाउनलोड करोगे उसमें आपको इसमें Addons मिलेंगे, ये बिल्डेड मिलेंगे। ये Pose Library बहुत ही आसान होने वाला है आपको एनिमेशन पोजेज बनाने के लिए, प्लस पोजेज को रिस्टोर करने के लिए किसी खास कैरेक्टर का जो आप अगेन अगेन आप यूज़ करना चाहते हो, आप एक बार चाहते हो कि उसको पोज को हम स्टोर करके और फिर से रीयूज कर सकें। बेसिक फंडामेंटल आज समझेंगे इसका। आज मैं सिर्फ बॉडी एक्शंस के लिए मैं बताऊंगा इसमें कुछ खास पोजेज को हम कैसे सेव करते हैं और इसे हम यूज़ कैसे करते हैं टाइमलाइन के ऊपर। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। हमारे पास एक रिग कैरेक्टर है, पहले से मैंने रिग किया हुआ है। ये मेरा ही पुराना प्रोजेक्ट का बना हुआ कैरेक्टर है। इस पर बहुत लोग बोल रहे थे कि इस पर कुछ बनाओ, तो चलो मैं इसका रिग का मैं बताऊंगा, बट अभी मैं जस्ट इसको टेस्ट के लिए बनाया है ताकि हम आपको Pose Library को अच्छे से समझा सकें। Pose Library जब भी आपका काम करेगा, जैसे ये किसी भी रिग्ड हो, या तो आप मैनुअल रिग करो या आप रिगिफाई यूज़ करो या मिक्सामो रिग यूज़ करो। तो फिलहाल मैंने मिक्सामो रिग यूज़ किया हुआ है इसमें, और मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि इस Pose Library को यूज कैसे करोगे। तो आप Pose Library के लिए आप आर्मेचर को सेलेक्ट करना होगा पोज मोड पे, तभी आप देखोगे बाय प्रेसिंग इन यहाँ पे आपको मिलता है एक एनिमेशन, ये आपका पोजेस है। और साथ में इसके लिए आपको एक एसेट ब्राउज़र की ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे, जो इम्पोर्टेंट है, जहाँ पे हम स्टोर करते हैं एसेट्स के रूप में हमारा जो पोजेज होंगे वो वहाँ पे सेव्ड होगा, हम उसको रीयूज कर सकते हैं थंबनेल के रूप में। तो आप इसे एक्सचेंज कर लो। एसेट ब्राउज़र ओपन करेंगे तो बस एनिमेशन का एसेट ब्राउज़र प्लस हम अलग अलग इसका कैटलॉग बनाएंगे। जैसे स्पेसिफिक, जैसे मुझे लेग का बनाना है, फेस का बनाना है, हैंड का बनाना है, बॉडी एक्शंस का बनाना है, तो अलग अलग आप ऐसे कैटलॉग्स बना सकते हो यहाँ पे कैटेगरीज करके। और तो चलो आप यूज़ कैसे करोगे, तो सबसे पहले अगर मैं एक पोज बनाता हूँ, जैसे मान लो कि आपको एक छोटा सा चीज़ करके बताता हूँ कि इसमें पोज का यूज़ कैसे होता है। पोज के लिए हमें सबसे पहले एक कैमरे की ज़रूरत पड़ेगा, तभी हम इसका थंबनेल को सेव कर पाएंगे। ओके, तो चलो आपको प्रॉब्लम होगा तो मैं बताता हूँ कि ये क्या होता है समथिंग। जैसे मुझे यहाँ पे एक पोज बनाना है, जैसे आप चले जाओ साइड व्यू पे, लेफ्ट व्यू पे मैं चला जाता हूँ, then यहाँ पे लेफ्ट या राइट किसी व्यू पे चले जाओ। एक लेग को अगर आप सेलेक्ट करके वाई एक्सिस पे मान लो एक पोज बनाते हो, सिंपल वॉक पोज बना सकते हैं। तो एक सिंपल वॉक पोज बनाते हैं। इस पोज को थोड़ा सा मैं आपको पोज बनाने के लिए बहुत आपको समय देना पड़ेगा। जी प्रेस करो, जेड एक्सिस पे थोड़ा सा डाउन करो इसको। मान लो एक पोज होगा इस टाइप का, ये बंदा चलने का है, मतलब ये चलने की कोशिश कर रहा है। तो इसका जो पोज होगा, जी प्रेस करके इसका ये हिल अप होगा और इसका टो नीचे बॉटम पे होगा। इसको आर प्रेस करके थोड़ा सा रोटेट करो इस एंगल में, और इसका जो पोजीशन होगा जो मैंने ऐसे रखा है, इसको थोड़ा सा आप जी वाई एक्सिस पे आगे कर लो।
और ओके, तो ये एक पहला पोज है। Are press करके थोड़ा सा मैं ऐसे रखूँगा इसको यूँ। ये जैसे मान लो ये पहला पोज है कैरेक्टर का, तो ये हैंड जो होगा इसका हैंड को भी हम सेट कर लेते हैं अपने हिसाब से। तो हैंड को आप सेट करो, जस्ट इसको पीछे ले जाओ, आर प्रेस करके, मतलब एक पूरी बॉडी की तरह आप इसको एनिमेशन कर लो। जैसे बॉडी का जो होता है, जी प्रेस करो, आगे ले जाता हूँ मैं इसको वाई एक्सिस पे, तो ये रहेंगे, आर प्रेस करके इस पोजीशन पे रहेगा। अब जैसा भी पोज बनाते हैं उसके अकॉर्डिंगली, जैसे मैंने एक पोज बना लिया, इसको ऑल सिलेक्शन करेंगे, चूँकि एक मिक्सामो रिग है तो इसमें एक खास बेनिफिट होता है। तो ये हम अगर वॉक साइकिल बनाने की कोशिश करते हैं, हम एक दो स्टेप आपको बताता हूँ, बाकी वॉक साइकिल का मेरा पहले से बना हुआ है वीडियो। अगर आप रिक्वेस्ट करोगे कि इसके ऊपर हमें डिटेल में वीडियो दो, तो मैं facial detail then body language detail मैं अलग अलग वीडियोज़ आपको देता रहूँगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है जो प्रोजेक्ट बनाते हैं एनिमेशन। आप MGO type का भी कैरेक्टर बना के इसके ऊपर आप ऐसा ही कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है कि आप MGO के लिए एक नॉर्मल होता है, इसमें आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे जो क्रिएट Pose Library है, पोज एसेट्स है, सॉरी, आप ऑल सेलेक्टेड, और ये जो हमने ग्लोबल कंट्रोल को रखा है, स्केल कंट्रोल को बंद करके इसको मैं यहाँ पे एक जनरेट करता हूँ। तो आप जनरेट करोगे तो देखोगे बिल्कुल ब्लैंक होता है यहाँ पे। जैसे जो आर्मेचर का नाम होगा, जो कैरेक्टर का आर्मेचर था उसी आर्मेचर के नाम से बना लिया। इसको हम लोग रीनेम कर सकते हैं। और ये अभी फिलहाल हमने करंट फाइल के साथ बनाया ये। तो ये पोज का अगर थंबनेल अगर सेव होता तो बेटर होता। तो थंबनेल सेव करने के लिए आपको एक काम करना पड़ेगा, आप चले जाओ पहले ऑब्जेक्ट मोड पे, then shift A press करो, एक कैमरा ले लो और कैमरा सेलेक्टेड, इस कैमरे का जो हम कैमरे का जस्ट हेल्प से ये बनता आपका थंबनेल। इसको व्यू को मैं लॉक करूंगा, कैमरा व्यू को प्रेस करूंगा 0, then इसको सेट करूंगा कि चलो इस साइड व्यू से आप देखना चाहते हो कि कैरेक्टर का ये एक पोज है, मान लो कि ये इतना रखता हूँ मैं, इसको थंबनेल में सेव कर देगा इस टाइप का पहला पोज को। ओके, तो थंबनेल के लिए कैमरा ले लिया हमने। अब मैं जाऊंगा यहाँ पे फिर से एनिमेशन में जाऊंगा, पोज मोड पे ही आपको होता है तो आपको कैरेक्टर का आर्मेचर सेलेक्ट करना पड़ेगा, then pose mode में जाओगे और फिर एनिमेशन में जाओगे तो आप देखेंगे यहाँ पे ये अभी तक नहीं आया, जनरेट नहीं हुआ है ना। तो इसको आप एन प्रेस करो यहाँ पे एसेट ब्राउजर में, और यहाँ पे होता है एक रिफ्रेश प्रीव्यू। तो जैसे ही रिफ्रेश प्रीव्यू करेंगे देखो आप थंबनेल के रूप में आपको ऐसे सेव कर लिया। आप जितना स्नैप करके रखो वो आपका बनाता है। अब जैसे मान लो एक पोज हमने बना लिया, ये पोज हमारा आर्मेचर के नाम से इसको मैं रीनेम कर सकता हूँ, तो इसको मैं रखता हूँ वॉक, वॉक। तो अगर हम वॉक लेफ्ट लेग को आगे ले जा रहे हैं, राइट को आगे ले जा रहे हैं, वो भी एक डिपेंड करता है। तो हम वॉक लेफ्ट लेग लेफ्ट, है ना, लेफ्ट करता हूँ कि लेफ्ट से स्टार्ट किया वॉक, फिर राइट और इसका अपोजिट होगा। तो ये एक पोज हमारा ऐसे सेव हो जाता है। इस पोज को हम लोग फ्लिप कर सकते हैं, जैसे इसको सेलेक्ट करके इस पोज को, और इसको अगर आप फ्लिप करते हो और then इस पर क्लिक करते हो तो आप देखोगे जो लेफ्ट था वो राइट हो गया। तो लेफ्ट राइट के हिसाब से जो हमारा दूसरा हो रहा है, इसको एक और क्रिएट पोज करेंगे यहाँ पे। अब इस बार हमारा राइट का हो गया, लेफ्ट राइट। तो इस आर्मेचर का लाइक यहाँ एज ए आर्मेचर नाम आ रहा है, इसको आप रीनेम करो वॉक, है ना, राइट, ऐसे करके आप इसको रीनेम कर सकते हो। तो लेफ्ट वॉक राइट वॉक। अब लेफ्ट राइट को अगर आप देखना चाहते हो, यहाँ पे मोशन में आप देखना चाहते हो इसको, अभी फ़िलहाल मैं इसको एन प्रेस करके क्लोज करता हूँ। इसको आप लेफ्ट क्लिक करके अगर आप यहाँ पे ड्रैग करोगे तो आप देखोगे दोनों को सेलेक्ट करके आपको लेफ्ट राइट आपको यहाँ से ये पोजेस देता है। तो चलो इस पोज का एक्चुअल यूज क्या करेंगे हम लोग, ये सोचने वाली बात है कि इसको हम लोग टाइमलाइन से हमें क्या लेना देना है, कैसे हम इसको यूज कर सकते हैं। तो चलो जो भी पोज है, जो भी हम पोज सेलेक्ट करते हैं यहाँ से, जो चूज करते हैं पोज, आइदर यहाँ से नहीं, आप ये तो लाइब्रेरी में सेव्ड है, लेकिन एक्चुअली हम ये इस पोज को यहाँ से इनेबल करते हैं अगर हमें की फ्रेम के लिए कुछ यूज करना है इसका। तो सो आप देख सकते हो। चलो जो भी हमने पोज बनाया अभी इनिशियल लेवल पे, अब इसका ऑल सेलेक्टेड, लाइक जो कंट्रोलर ऑल सेलेक्टेड है, आप ए प्रेस करोगे ऑल सेलेक्ट होता है, लेकिन हम एक ग्लोबल कंट्रोल को छोड़ देंगे, इसको छोड़ देंगे ग्लोबल कंट्रोल को। Then यहाँ पे हम लोग पहला की फ्रेम यहाँ पे ऐड करते हैं। ऑटो की अगर आप चाहो तो ऑन कर दो या नॉर्मल रखो, आई प्रेस करते हो तो ये मैक्सिमो रिग का एक खासियत है कि ऑटोमेटिक जो जो रिग जैसे रोटेबल है या पोजीशन चेंज करने वाला है या स्केलिंग करने वाला जो कंट्रोलर है, ऑटोमेटिक उसको यहाँ पे लॉक कर देता है। तो चलो अगर मैं इसको 24 फ्रेम पे अगर मैं एक एनिमेशन बना रहा हूँ 24 25 के लिए फ्रेम के लिए एक साइकिल बनाना है सपोज, तो ये आप इसको जूम कर लेता हूँ मैं यहाँ पे, और यहाँ पे हम इसका बनाना शुरू करते हैं। तो जो पहला पोज का जो होगा सेम पोज होगा हमारा 24 पे। तो यहाँ पे भी जाके हम आई प्रेस करते हैं, जो पोज आपको ऑलरेडी है सेलेक्टेड, कंट्रोलर सेलेक्टेड होना चाहिए, अगर कंट्रोलर सेलेक्टेड नहीं तो आपका इनेबल नहीं होता है। अब जैसे मैं इसका हाफ पे जाता हूँ 12 फ्रेम पे, और 12 फ्रेम पे जाने के बाद हम इसको लेते हैं, इसको सेलेक्ट करते हैं, है ना, और ओके इस पोज को ना, सॉरी, तो इस पोज को जैसे सेलेक्ट करते हैं और दोनों सेलेक्ट होगा। पहले पोज में जो हमारा सेलेक्टेड था I think ये, तो इसको हम लोग की फ्रेम करेंगे, है ना। यहाँ पे आ जाओ 12 फ्रेम पे पहले आके इसको आप पोज करो, और इसको आप आई प्रेस करो अगेन, तो आप देखेंगे कि ये पोज आपका साइकिल बना दिया एक। तो ये जितने भी पोज के लिए आप देखोगे अर्लियर वीडियो पे जो मैंने वॉक साइकिल बनाया तो नेक्स्ट पोज में क्या होता है, जैसे मैं 4 पे जाता हूँ, 4 पेज पे अगर मैं इसको बनाता हूँ कि ये लेग्स जो होंगे इसके, आप इसको थोड़ा देर के लिए आप चले जाओ कैमरे व्यू से बाहर निकलने के लिए मैं कैमरे को अनलॉक करता हूँ और आ जाता हूँ कैमरे से बाहर। तो this selected मतलब हम 4 फ्रेम पे जाते हैं तो ये जो हमारा लेग है, सो ऑल्ट जी प्रेस करके इसको नॉर्मल रखते हैं और ये जो लेग होगा थोड़ा सा जी प्रेस करके जेड एक्सिस पे अप ले जाओ ऊपर, इवन इससे भी ले जाओ एंड हैंड को भी थोड़ा सा जी प्रेस करके जेड एक्सिस पे ऊपर ले जाओ, कुछ ऐसे। तो अभी जो हमारा ये हुआ है, और थोड़ा सा अगर आर प्रेस करके हम थोड़ा सा आगे रखते हैं कि थोड़ा सा आगे होता है, तो ऑल सेलेक्टेड अगेन। और एक और पोज हम बनाते हैं यहाँ पे, आप आ जाओ एनिमेशन में, then create new pose. ये अगर हम रखते हैं डॉन पोज, सब सपोज मैं इसका नाम रखता हूँ डॉन पोज, कुछ भी आप नाम रख सकते हो। यहाँ पे एन प्रेस करो, then आप इसको करो डॉन पोज, सॉरी ये हम बोलते हैं नेक्स्ट पोज, कुछ भी आप दे दो। जैसे यहाँ पे आप दे देते हो इसके एक्शन में अगर मैं रखता हूँ सेकंड पोज करके कुछ नाम रख दो, आप अपने कन्वेंट के हिसाब से रखो, सेकंड पोज then inter. तो इसका पोज का नाम हो गया। आप इसको थोड़ा सा स्लाइटली कम कर लो। अब ये जो हमारा हुआ है कि ये सेकंड पोज इसके बाद आई इस पे होगा, और यहाँ पे अगर हम आई प्रेस करते हैं तो एक पोज हुआ कि यहाँ से चला इस टाइप से, और ये तो यही चीज़ 4 फ्रेम पे है, यही 16 पे होना चाहिए। तो 16 पे आके यही क्या होगा, फ्लिप होगा। तो इसी पोज को अब जैसे सेकंड पोज को हमने पकड़ा हुआ है यहाँ पे, इसी पोज को अगर मैं फ्लिप कर दिया यहाँ पे, जैसे जैसे क्लिक करोगे फ्लिप मोड ऑन है, अगर फ्लिप मोड ऑन नहीं रहेगा तो ये फ्लिप नहीं करता है, आप देख सकते हो। जैसे फ्लिप मोड ऑन किया ये उल्टा हो गया, लेफ्ट राइट राइट लेफ्ट में। तो आई प्रेस करते हैं यहाँ पे, तो आप देखोगे इस टाइप से। अगर मान लो कि थोड़ा सा अगर मैं आपको बताया कि ऐसे पोज को हम लोग यूज़ करते हैं वॉक के लिए, बट ये वॉक का पूरा कंप्लीट नहीं है, बट मैं एक थोड़ा सा बताने की कोशिश किया इसके ऊपर कि इसको वॉक कैसे आप वॉक शक्ल बनाओगे, ठीक है। थोड़ी देर के लिए आप देखोगे तो एक आराम से आपको देखो इसमें बहुत टाइम का बचत होता है, प्लस आप जितना Pose Library बना सकते हो, फेशियल बनाओ, बॉडी का बनाओ, जितना भी आप इसको कर सकते हो। जैसे यहाँ पे गया और यहाँ पे अगर नेक्स्ट अगर हम लेते हैं ये 8 पे जा कर के भी अगर आपको कुछ करना है, जैसे मान लो कि यहाँ पे जो आता है साइड व्यू में अगर मैं इसको देखता हूँ, ये आप रखो इसको This selected, एक और पोज हम बनाएंगे, ऑल्ट जी प्रेस करके इसको रखते हैं, प्लस इसको भी करते हैं ऑल्ट are normal, और इसको अगर आप रखते हो कि जी प्रेस करके थोड़ा सा और ऊपर उठेगा, इतना ऐसा पोज बनाना है, है ना। और ठीक है, ऑल सेलेक्ट करेंगे, फिर से एक पोज बनाते हैं। इस पोज को 8 और इसका अपोजिट 20 पे फिर से पास करेंगे। तो क्रिएट न्यू पोज, अब ये नया पोज बना। अब यही पोज को अगर हम रखते हैं अप, समझ दो कुछ भी एक पोज रख दो, अप बॉडी या समथिंग, आपके कन्वीनियंस होता है, जैसे अप बॉडी। मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा आगे, अगर आप लोगों का रिक्वायर्ड होगा तो आप लिखना, मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखना कि हाँ इसका और डिटेल हमें रिक्वायर्ड है, सो मैं बनाऊंगा। ठीक है, तो अप बॉडी को अगर मैं यहाँ पे सेलेक्ट किया और जो हमारा पोज है इस पोज को अगर मैं यहाँ पे अप्लाई करता हूँ इसके ऊपर, ठीक है, ये फ्लिप किया हुआ है, सॉरी इसको, सॉरी फिर से फ्लिप करो, इसको उल्टा कर दो, है ना। इसको अगर मैं करता हूँ अप्लाई, आई प्रेस करता हूँ और इसी को लेके चले जाओ 20 पे, 20 पे इसको कर दो फ्लिप अप्लाई, तो ये ऑटोमेटिक फ्लिप हुआ और यहाँ से आई प्रेस करके हमने की फ्रेम इंसर्ट कर दिया। तो ऐसे आप देखो कितना आसान से आप इसको बना सकते हो। अभी हालांकि हमारा कुछ प्रॉब्लम है, है ना, जो हमने कुछ और इन बिटवीन लगाना पड़ेगा, लेकिन बस मैं बताने के लिए थोड़ा सा आपको कोशिश कर रहा हूँ कि Pose Library यूज कैसे होता है। ओके, चलो ये हुआ बात। अगर मैं इसको अलग अलग कैटेगरीज में, ये तो बॉडी का हो गया, तो आप जितना भी आप पोजेस बनाते जाओ नथिंग, नो प्रॉब्लम। आप यहाँ पे प्लस करो, आप कैटेगरीज बनाते हो। जैसे मान लो कि ये कैटलॉग कैटेगरीज में रखता हूँ पहला कि ये वॉक पोज करके आप इसको सेव करते हो। ठीक है, वॉक पोज में अभी आप करना क्या है कि जितने भी पोजेज यहाँ पे आपका बना हुआ है, तो शिफ्ट प्रेस करके आप ऑल सेलेक्ट करो, या आप चले जाओ अनसाइन जो किया हुआ था जैसे नॉर्मल था, इसको हम सभी को सेलेक्ट करते हैं और इसको वॉक पोज में इसके अंदर डाल देते हैं। तो आप जैसे वॉक पोज पे क्लिक करोगे तो आपको पूरा कैटेगरीज मिलेगा। और अगर आप यहाँ पे रखते हो कैटलॉग दूसरा, इसको मैं रखता हूँ हैंड पोज, हैंड पोजेज या समथिंग कुछ भी आप नाम रखते हो। तो हैंड पोजेज के लिए अगर मैं अलग बनाता हूँ कि जैसे अब मैं यहाँ से ये सिर्फ पोज बनाने के लिए आपका सारा यहाँ पे आपका एक जगह पे कलेक्ट होता रहेगा, है ना। अब चलो मान लो कि यह कैरेक्टर को हमें स्टील रखना है, तो all selected, alt R alt G press करके सीधा कर लो। Then इसको सभी को मैं थोड़े देर के लिए की फ्रेम को डिलीट कर देता हूँ नॉर्मल। अब जैसे मान लो कि इसका हैंड का कुछ पोजीशन ऐसा होगा और जी प्रेस करो, इसको हैंड पोजीशन मान लो कि आर प्रेस किया ऐसा, एंड इसका अगर मैं जी प्रेस करके थोड़ा सा हाथ को ऊपर उठाया, then are press करके थोड़ा सा आगे रखो, then आगे रखो ऊपर, है ना, कुछ ऐसे। हाथ का कुछ ऐसा जेस्टर है, हाथ को ऐसे हमें रखना है। यहाँ से आप थोड़ा सा आर प्रेस करके इधर कर लो, समथिंग ऐसा, ठीक है। तो ये पोजीशन को अगर जो भी हम रखते हैं कि जैसे इसका फिंगर अभी ओपन फिंगर है, सो ऑल फिंगर ओपन है, और मैं हैंड जेस्टर के लिए अगर मैं यहाँ पे एक बना लेता हूँ, हैंड पोजेस के लिए ऑलरेडी बनाया हुआ है यहाँ पे जिसमें सेव्ड होगा, और इसको फ्लिप को अभी हटा दो, अभी इसको कर दो क्रिएट पोज। तो आप देखोगे एक पोज हमारा बनाया हैंड का, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि कैमरा का अगर हम रखते हैं, अगर कैमरा मोड पे जाते हैं, थोड़ा सा आपको कैमरा का सेट करना पड़ेगा कि कैमरा जिस एंगल से रहेगा उसको कवर कर लेता है। तो आप क्या करो, व्यू पे जाओ, कैमरा को लॉक करो। अगर मैं इसको हैंड के लिए रखना चाहता हूँ, अभी थोड़े देर के लिए कैमरा को ऑफ करके ऐसे रखो और इसको ऑन करो। अब ये कैमरे पे आप हाथ को ऐसे ले आओ, आप चाहते हो कि पूरा हाथ को समझे इसको, और फिर हम इसको यहाँ पे रिफ्रेश कर देंगे। यहाँ पे जाएंगे अगेन, आप इसको रिफ्रेश कर सकते हो। तो आपका ये जो पोज बना आर्मेचर, इसका नाम रखेंगे क्या, hand open, open hand. Suppose हमने ये बनाया ओपन हैंड करके, अच्छा ओ को कैपिटल करो, ओपन हैंड समथिंग, है ना। तो ओपन हैंड करके एक बना दिया। एक फिर से हम बनाते हैं इसको क्लोज हैंड के लिए। चलो आप ये रख लो, आप कैमरे में भी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा आपको यहाँ पे। तो सेलेक्टेड आप ऑल सेलेक्ट कर लो इसका फिंगर को, जैसे मान लो कि एक आप फिस्ट बनाते हो, है ना, तो सेलेक्ट कर लो ऑल, सिर्फ थंब को छोड़ के और हैंड कंट्रोल को छोड़ के, इसको हैंड कंट्रोल को डिसेलेक्ट कर लिया और इसको आप आर प्रेस करके इसको रोटेट करो। तो अभी ये रोटेशन हो रहा है, आप इसको इंडिविजुअल रोटेशन करो ताकि अपने आप में ये लोकल रोटेशन हो जाए आपका। आर प्रेस करके और इस टाइप का इसको क्यों करा, ओके इसको डिसेलेक्ट कर लो इसे, सो are then मान लो कि इस टाइप से कोई फिस्ट बनाता है, फिंगर को कुछ यू रखता है, जो भी हम पोज बनाते हैं समथिंग ऐसा, इसको थोड़ा सा ऐसे, है ना, अरे ऐसे कैसे आ गया, हाँ, एंड इसको रखो कि इस टाइप से, और हैंड का थोड़ा पोजीशन चेंज हुआ समथिंग ऐसा। सो इस टाइप का अगर हम रखते हैं कि फिस्ट बना है या कुछ भी, फेशियल का अभी मेरा ये रिग में नहीं है, that's why आपको फेशियल रिग का भी बताऊंगा। इसका अगर नाम रखता हूँ दूसरा, इसको कैप्चर करो यहाँ से, तो यहाँ पे आप जाओगे एनिमेशन में अगेन और इसको क्रिएट, तो आप देखो आपका कैमरे में पोजीशन कैसा आ रहा है, क्रिएट पोजीशन। और इसको हम लोग बनाते हैं, मान लो कि हैंड क्लोज, हैंड क्लोज मतलब फिस्ट कर सकते हो। तो अभी hand close, open close, open close, इसको अगर हम दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ पे इंटरेक्टिव बाइंड करते हैं, है ना, अप्लाई करके इंटरेक्टिव बाइंड करोगे, है ना, तो आप देखोगे यहाँ पे ये क्यों नहीं काम करता है सम टाइम। ये दोनों को सेलेक्ट करते हैं, सॉरी, एंड इंटरेक्टिव इवन यहाँ पे सही होता है हमारा यहाँ से, ठीक है। एक बार ये, एक बार ये, यहाँ से पोज हम ये करते हैं। अब सवाल है कि अगर मैं यही पोज इस हैंड पे रखना चाहता हूँ तो this selected hand controller select करना बहुत ज़रूरी है। जो पोज आपका बनता है उसके लिए कंट्रोलर रिस्पॉन्सिबल होता है, अगर कंट्रोलर सेलेक्टेड नहीं हो तो नहीं होगा। अब जैसे इसको मैंने अप्लाई किया है ना, ये इसको आपने अप्लाई किया, ठीक है, open hand then apply, okay. इसको हम लोग फ्लिप पोज कर सकते हैं, हाँ। तो ये फ्लिप पोज करने के बाद कौन सा, जैसे ये सेलेक्ट करके अगर मैं ये फ्लिप करता हूँ ऑन ऑफ, और ये सेलेक्ट करके फ्लिप करता हूँ और ये सेलेक्ट करके फ्लिप करता हूँ, तो ये आपका अप्लाई होगा इस टाइप से। जस्ट इस पे अप्लाई कर दो आप, यहाँ से दोनों को ऑन नहीं रखता है, हाँ। सो ऐसे आपको अप्लाई का एक्सचेंज करोगे कि पूरा, जैसे अब मान लो कि ये नी को भी अगर आप उठाते हो, आर प्रेस करके जी प्रेस करके अप करो, ये आपका जितना भी कंट्रोलर हमने सेलेक्ट किया हुआ है इसके लिए जो रिस्पॉन्सिबल कंट्रोल है उसको सेलेक्ट कर लो, और जितना ज़्यादा एक दो सेलेक्ट हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं। इसको अगर हम पोज बनाते हैं, क्रिएट पोज अगेन, और फिर इसी पोज को अगर हम लोग फिर स्ट्रेट कर देते हैं पहले जैसा, तो this selected alt G press करो और फिर से हम सेलेक्ट करते हैं उतना कंट्रोलर को, लगभग लगभग उतना कंट्रोलर को पकड़ लो और इसको भी एक क्रिएट पोज कर दो। अभी इन दोनों के बीच में सिलेक्शन करके अगर आप देखोगे जो सेलेक्ट करते हैं वो ही पोज यहाँ पे चूज होता है। और इन दोनों पोजों को अगर हम लोग अप्लाई कर दें यहाँ से, है ना, इंटरेक्टिवली, और इंटरेक्टिव अप्लाई यहाँ पे होना चाहिए, अच्छा, ये सेलेक्ट भी कर सकते हो ऑल, ठीक है, और इसको ऐसे अप्लाई कर सकते हो। देखो कि अनदर लेफ्ट राइट, क्योंकि यहाँ पे हमने फ्लिप पोज यहाँ से टर्न ऑन किया हुआ है, तो इस टाइप से आपका यहीं पे आपको प्ले कर सकते हो। और जैसा प्ले करोगे वैसे आपका की फ्रेम के ऊपर आ सकता है। जैसे जैसे हम लोग इसका की फ्रेम यूज़ करेंगे, एनेबल करेंगे उसके बिहाफ पे, ठीक है। तो ये Pose Library का एक छोटा सा मैं एग्जांपल आप लोगों को दिखाया और बताने की कोशिश किया। आगे मैं इसके ऊपर मैं वीडियो थोड़ा सा विशेष लाऊंगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना मत भूलिए, ज़रूर कीजिए, जिससे मुझे और वीडियो बनाने का इंटरेस्ट और बढ़ेंगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye, take care.